Hello guys, welcome to my new vlog. और आज हम आए हैं Hydroelectric Power Station में, और ये है पेंच प्रकल्प जो डैम है नागपुर डिस्ट्रिक्ट में, उसके पास बना है Hydroelectric Power Station. और यहाँ पर हाइड्रो मीन्स वाटर, मतलब यहाँ पर पानी से बिजली तैयार की जाती है। तो आपको पूरा दिखाएंगे कि अंदर से ये Hydroelectric Power Station कैसा है और यहाँ पर किस तरह से मशीनें हैं और कैसे यहाँ पर electricity तैयार की जाती है, वो सब आपको यहाँ पर डिटेल में समझाएंगे। देखिए ये काफ़ी बड़ा कंपार्टमेंट यहाँ पर बना हुआ है, जो डैम से डायरेक्ट पानी इन बड़ी-बड़ी पाइपलाइंस के अंदर आता है, जो आप video में देख रहे हैं। और इसी पाइपलाइन के अंदर आकर वाटर के फ्लो से जनरेटर घूमता है और जनरेटर के मतलब वो जो <clears throat> व्हील होती है वो घूमती है और उसकी मदद से शाफ्ट घूमता है और उसके मदद से जनरेटर रोटेट होता है, जिससे electricity प्रोड्यूस होती है, जिसके बारे में आप सभी को पता है। ये देखिए आप जो दिख रहे हैं ये काफ़ी बड़ा पाइप है जिसके अंदर से water flow होता है। दोस्तों यहाँ पर हमें वाटर देखने के लिए नहीं मिलेगा और ना ही कैसे मशीन घूमती है ये भी देखने के लिए नहीं मिलेगा, क्योंकि पूरा जो आप सिस्टम देख रहे हो ये कंप्लीट पैक है। ओके, वाटर के फ्लो से जो व्हील है वो घूमती है, उसके बाद शाफ्ट, शाफ्ट से टरबाइन और टरबाइन के घूमने से जनरेटर रोट, वो रोटेट होता है और उससे electricity प्रोड्यूस होती है। तो देखिए ये पूरा सिस्टम होता है Hydroelectric Power Station का। और ये यहाँ पर दो यूनिट है, मतलब दो यूनिट है electricity प्रोड्यूस करने के लिए। ये यूनिट नंबर वन आप देख रहे हैं, देखिए किस तरह से दिखाई देता है ये। ओके, और यहाँ पर देखिए ये जो व्हील दिख रही है ये मतलब रोटेट होती है यहाँ पर। ओके, और इसके रोटेशन से ही electricity प्रोड्यूस होती है, मतलब पूरा जब ये सिस्टम चलता है। ओके, सबसे पहले वो व्हील रोटेट होगी, फिर शाफ्ट, फिर टरबाइन, उसके बाद जनरेटर, देन जनरेटर घूमेगा तो electricity बनेगी। तो ये सारी प्रोसेस यहाँ पर चलती है। ये है सेकंड यूनिट। ओके, तो ऐसे दो यूनिट है यहाँ पर और ये दो यूनिट करीब 3.5 किलो मेगावाट की यहाँ पर electricity प्रोड्यूस होती है। सो, दोस्तों आज हम यहाँ पर आए हैं, पर बदकिस्मत से ये प्लांट जो है फ़िलहाल बंद है और बंद होने के कारण आपको ये जनरेटर रोटेट होते हुए नहीं दिखाई देगा। देखिए सारी मशीनें बंद पड़ी हुई है, इसलिए यहाँ पर जनरेटर घूम नहीं रहा है। फ़िलहाल आज यहाँ पर काम रुका हुआ है। बड़ी मुश्किल से हमें परमिशन मिली थी यहाँ पर आने की, पर अफसोस कि आज यहाँ का काम बंद है। ओके, फिर भी हम पूरी मशीनों को देख पाते हैं, जैसे कि हम बुक्स में पढ़ते हैं का है ना, बुक में जब हम देखते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा ऐसे सिंपल सा हमें समझ में आता है। पर यहाँ पर देखिए ये जो जनरेटर है ये काफ़ी बड़े हैं, हम अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। हम बुक में छोटे-छोटे मशीन देखते हैं, उनके बारे में पढ़ते हैं, पर रियल लाइफ में अगर आप यहाँ पर आते हो और देखते हो तो आपको काफ़ी सारी मशीनें और बहुत बड़े-बड़े जनरेटर देखने के लिए मिलेंगे। ये जनरेटर करीब यहाँ से सात आठ फीट ओके ऊंचा है और इसका व्हील जो आप देख रहे हैं, ये जो घूम घूमने वाला जो ये जो व्हील दिख रहा है ये करीब छः सात फीट ऊंचा होगा, मतलब काफ़ी बड़ा ये जनरेटर है और इतना बड़ा होने के वजह से ही तो इतनी सारी electricity ये प्रोड्यूस करता है। सो गाइज़, आपको ये video देखकर बहुत मज़ा ज़रूर आया होगा, क्योंकि इस तरह का एक्सपीरियंस शायद ही आपको कहीं देखने को मिला होगा किसी video में। तो नेक्स्ट टाइम मैं जब आऊँगा तो आपको प्रॉमिस करता हूँ कि मैं यहाँ पर तब जाने की कोशिश करूँगा जब ये प्लांट शुरू हो और इसके बारे में और डिटेल इन्फॉर्मेशन मैं आपको बताऊँगा। तो ये आज के लिए बस इतना ही। तो गाइज़, आपको ये video कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। Video अगर पसंद आया तो video को लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो मिलते हैं अगले, अगले ब्लॉग में किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।